Instagram की feed scroll करते करते अगर आप थक जाते हैं तो आपके लिए एक नया feature आने वाला है। ये feature break लेने का है। अगर आपको याद हो तो पहले भी ये feature था। इसके तहत एक टाइम पर आपकी फीड के कंटेंट स्क्रॉल करते करते खत्म हो जाते थे। Instagram ने बाद में इस feature को हटा दिया। इसके बाद कंपनी ने एंडलेस स्क्रॉल पेश कर दिया, यानी आप Instagram को स्क्रॉल करते जाएं और कभी भी आपको ये नहीं कहा जाएगा कि कंटेंट खत्म हो गया है या आपने सब कुछ देख लिया है। अच्छी बात यह है कि अब company take a break feature की testing कर रही है। Instagram head ने यह कहा कि long awaited feature take a break की testing की जा रही है। Take a break के तहत Instagram आपको ये याद दिलाएगा कि आप काफी देर से Instagram use कर रहे हैं। Micro blogging website Twitter पर Instagram के हेड ने अपना एक video भी शेयर किया। इस video में वो ये कह रहे हैं कि take a break feature optional होगा, यानी अगर आप इस feature के लिए opt in करते हैं तो ये आपको कुछ time duration के बाद Instagram से break लेने के लिए encourage करेगा। यहाँ 10, 20 और 30 मिनट का option दिया जा सकता है। इस तरह के features दूसरे कुछ और भी apps पर दिए जाते रहे हैं। Instagram के मुताबिक ये लोगों को Instagram experience पर ज्यादा control देने के लिए broader effort के तहत लाया जा रहा है। भले ही ये feature optional होगा, लेकिन कंपनी ने यह भी कहा कि टीनेजर को कंपनी द्वारा नोटिफिकेशन भेजकर इस feature को opt in करने को कहा जाएगा। हालांकि बावजूद इसके अगर कोई ये feature इनेबल नहीं करना चाहता तो ये उसके ऊपर है। फेसबुक की बात करें तो इस ऐप में भी टाइमर सेट करने का option है। उदाहरण के तौर पर अगर आपको दिन भर में सिर्फ एक घंटे या इससे कम या इससे ज़्यादा फेसबुक यूज़ करना है तो आप टाइम सेट कर सकते हैं। टाइम ख़त्म होते ही फेसबुक ओपन करने पर आपको दिखाया जाएगा कि आपने इतने घंटे फेसबुक यूज़ कर लिया है। हालांकि आप इसे सिर्फ एक क्लिक में ही बाईपास भी कर सकते हैं, इसलिए इसे भी फुल प्रूफ नहीं कहा जा सकता।